मुझे लोगों ने इतना चैन्ट लिया वरना इससे पहले जितने भी प्रॉपर्टी फेस्टिवल्स होते रहे हैं इसी जगा होते रहे हैं इतना जादा फूट फॉट्फॉल मैंने कहीं भी ऑब्जव नहीं किया अलब्धुल्ला पहले दो घंटे में जो फॉट्फॉल यहां पे लोगों का आया है लामुडी ने जो एक effort की है property expo की बड़ी अच्छी इसमें हम लोगों के stall पे इस वक्त आप देख सकते हैं कि मेरा ये ख्याल है कि जितना भी crowd है सब ही जो है सब का interest सब का रुजान इस वक्त यहां पर है लेकिंजी ये जो property show है first of all इसका सबसे बड़ा advantage तुझी है वैसे तो property लेने के ओर बहुत सरे तरीके हैं लेकिन ये under one roof लोगों को एक अच्छी awareness मिल जाती है हर चीज़ के बारे में knowledge मिल जाता है लोगों के लिए बहुत जाज़ा advantage है इस चीज़ का इस पूरे exhibition के अंदर हमारा मतवस्त तबका जो है वो कम जगम 80-85 परसन है कुछ उससे नीचे और गरीब हैं फिर और गरीब हैं लेकिन 85 परसन मतवस्त तबका है मैं बड़ा हरान हूँ इन builders के उपर कि जो इदर दो दो क्रोड़ रुपए की चीज़ रखकर बैठे हुए ह यह कौन लेगा यहांबर जो है वो हमारे स्टाल के उपर अला के फजल से जो है न हम मतवस्त तबके के लिए ही काम कर रहे हैं हमारे पास 9,10,10 लाग रखका प्लाट है गरीब के लिए फार्माउस जो है वो यह जो फार्माउस जब आता है तो 7 करोड शुरू होता है लेकि चाइनीज के जो लोग पाकिस्तान में आ रहे हैं तो उनके लिए एक ऐसा प्रजेक्ट डिवेल्प किया जाए चाइनीज के साथ मिलकर जो उनको यहां पर फैसलिटेट भी करें और हम अपने इस प्रजेक्ट को पाकिस्तान में चाइनीज के साथ अच्छे लेवल्स पर ड लोग इतिमार करके आप से प्लॉट या फ्लैट बुक कराते हैं आप वादा पूरा किया करें जो कामयाब हैं वो इसी वज़ा से हैं कि वो अपना वादा पूरा करते हैं तीन साल में अगर कुछ देना है तो वो तीन साल में दें तेरा साल ना लगा है हाजरी आप देख रहे आपने इस पाकिस्तान में एक अमन से हम करोबार करने की काबल हुए आलांके जो स्टाक एक्सचेंज की जो पॉजिशन है जो मुलकी अलाइट है अधरवाइस वो इतने अच्छे नहीं है बिजनस के अवाले से लेकिन जो इनकी एक्टिविटिया एजनसी 21 और ये सारे लोग डैफिनेटली इसलिए दराएं के इनसे कोई नो कोई चीज ये परचेस करेंगे कैमरामेन फ्रांसिस विलियम के साथ इजहार खान नियाजी राइल नियूज इसलाम अबाद